तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक यूनिवर्सिटी के बारे में जानेंगे जिसका नाम है Osmania university. Osmania university जो कि प्रिंसली स्टेट ऑफ हैदराबाद की पहली यूनिवर्सिटी मानी जाती है और ये ऑलमोस्ट ऑल 100 साल पुरानी यूनिवर्सिटी भी है। ये यूनिवर्सिटी कंट्री की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में एक मानी जाती है जिसके पास रिच हिस्ट्री है और ये हमको प्राउड महसूस कराती है। तो आइए जानते हैं कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इस यूनिवर्सिटी के बारे में। उस्मानिया यूनिवर्सिटी एक पब्लिक स्टेट यूनिवर्सिटी है जिसको 1918 में बनाया गया था निज़ाम महबूब अली ख़ान ने, जिसके चीफ आर्किटेक्ट जो बनाने वाले थे डिज़ाइनर, उसका नाम था नवाब सरवरजंग। ये यूनिवर्सिटी को 7th और आखिरी निज़ाम के नाम पर रखा गया था जिनका नाम था मीर उस्मान अली ख़ान, और ये बनाई गई थी रॉयल चार्टर से। ये यूनिवर्सिटी पूरे कंट्री की, मतलब हमारे इंडिया की 7th oldest university मानी जाती है और हमारे साउथर्न इंडिया में 3rd oldest university है, मतलब उतनी पुरानी है। OU एक बड़ी यूनिवर्सिटी मानी जाती है क्योंकि इसके जो एफिलिएटेड कॉलेजेस होते हैं कैंपसेस में ऑलमोस्ट ऑल 3 लाख स्टूडेंट्स आपको देखने मिलेंगे। जो उस्मानिया यूनिवर्सिटी का जो प्लान था उसको इनिशिएट किया था, मतलब स्टार्ट किया था विल्फ्रेड सेवन ब्लंट, ये ब्रिटिश एजुकेशनिस्ट थे 1884 में। यूनिवर्सिटी में बड़ा कैंपस है जिसका एरिया है 1600 एकड़, मतलब 1600 एकर्स। 2001 में उस्मानिया यूनिवर्सिटी को 5 स्टार स्टेटस दिया गया NAAC, जिसको बोलते हैं National Accreditation and Assessment Council by University Grant Commission. मतलब ये इसको 5 स्टार स्टेटस दिया इसके एजुकेशन और इसके जो माहौल को देखकर, एनवायरनमेंट को देखकर यहाँ पर इसको 5 स्टार दिया गया है। यूनिवर्सिटी में आपको लाइब्रेरी भी देखने मिलेंगी जो कि हमारे यूनिवर्सिटी के साथ ही बनाई गई थी 1918 में, 1918 में। इस यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में ऑलमोस्ट ऑल आपको 5 लाख बुक्स देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आपको इसके 6000 मैन्यूस्क्रिप्ट्स भी देखने मिलेंगे जो पाम लीफ पर लिखे गए स्क्रिप्ट्स हैं, जो कि काफ़ी पुराने भी है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के अंदर आपको तकरीबन 60 डिपार्टमेंट्स देखने को मिलेंगे जो आज भी वर्क कर रहे हैं।
2012 में यूनिवर्सिटी को 6th position मिला पूरे नेशन के प्रीमियर यूनिवर्सिटी ऑफ ह्यूमैनिटी में, जिसकी साइंसेस और कॉमर्स स्ट्रीम के ज़रिए हमको यहाँ पर 6th position मिला था पूरे नेशन में, विच मतलब जिसकी वजह से हमको यूनिवर्सिटी को एक एक्सेलेंस स्टेटस भी यहाँ पर मिल चुका था। तो ये तो काफ़ी पुरानी यूनिवर्सिटी हो चुकी है जो आज भी एक्टिवली फंक्शन कर रही है और उससे काफ़ी तौर पर काफ़ी लोग एजुकेशनिस्ट, काफ़ी फिलासफर्स और काफ़ी तौर पर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स एंड काफ़ी तौर पर अलग अलग यहाँ पर प्रोफेशन के लोग निकलते हैं और काफ़ी अच्छे सब्जेक्ट के साथ कंटेंट ओरिएंटेड पर्सन्स निकलते हैं। तो अगर से आपको ये इन्फो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुँच चुके हैं। Thanks for watching my video. Technical Adilabadi.